नमस्कार, मैं अशोक कुमार पांडे और स्वागत है आपका टीसीएच पर। इलेक्शन जैसे जैसे आ रहा है ऐसा लग रहा है कि मोदी जी, मतलब इसको फ्रस्ट्रेशन कहा जाए, इसको घबराहट कहा जाए या इसको क्या कहा जाए समझ में नहीं आता। ऐसी ऐसी बातें कांग्रेस वाले मेरा सर फोड़ना चाहते हैं। अब, अब मतलब इसका कोई क्या कहे, कोई ये कह दे कि कांग्रेस वाले मुझे नींद से जगाना चाहते हैं, कोई ये कह दे कि कांग्रेस वाले मेरे बचे खुचे जो नकली बाल हैं उनको नोचना चाहते हैं, तो फिर इस पर कोई क्या कह सकता है। लेकिन सेकेंड राउंड, कल सेकेंड राउंड का इलेक्शन होना है। फर्स्ट राउंड का जिस तरह से रिएक्शन देखने में हमको मिला है, चुनाव गरमाने की कोशिश हुई और ऐसी हुई कि सुधीर चौधरी जैसों को भी फैक्ट चेक करना पड़ रहा है। तो अशोक भाई से हम आज बात करेंगे कि अगले राउंड का सारा मामला क्या है, क्यों ये पागलपन है, वो देश भर में घूम रहे हैं, उनके भाषण क्लिप्स खूब वायरल हो रहे हैं, तो माहौल क्या है सड़क पर, और कोई तो वजह है कि इतना ज्यादा घबराए और भड़बड़ाए हुए मोदी जी हैं। अशोक भाई, सीधे आपके पास बिना सवाल के हर बार की तरफ।
ये बौखलाहट है अशोक जी, ये बौखलाहट है सामने दिखने वाली हार की। ये बौखलाहट है कि हम हार जाएंगे तो क्या होंगे। ये बौखलाहट है कि सत्ता के बगैर रहने का अब आदत नहीं पड़ी। ये बौखलाहट है कुकर्मों की जिसका हिसाब आने वाली सरकारें लेगी। ये बौखलाहट उन सब तमाम चीजों की है। ये बौखलाहट उन तमाम चीजों की है जो डर है, जो अभी तक समाज से और देश से छुपा के रखा है, वो बाहर आ जाएगा। बौखलाहट वो है। बौखलाहट ये है कि समझ में आ जाएगा देश पे कर्जा कितना है। बौखलाहट ये है कि समझ में आ जाएगा कि उद्योगपतियों के हाथों देश कैसा बेच दिया। समझ में आ जाएगा लोगों को कि चाइना की एक्चुअली पोजीशन क्या है। ये बौखलाहट है। इस बौखलाहट को छुपाने के लिए अब मैंने हमेशा कहा कि जब आदमी परेशान होता है, बौखलाहट में होता है, झुंझला जाता है, तो उसका विवेक काम करना बंद कर देता है। और मैं हमेशा उदाहरण देता हूं कि अच्छा खासा, अ, साइंस का लेक्चरर स्कूटर पे जा रहा था, जंगल का सुनसान इलाका था और स्कूटर बंद पड़ गई।
विनाश काले विपरीत बुद्धि।
उसने खूब प्रयास किया चालू करने का, नहीं हुआ। तो उसको याद आया कि कम से कम पेट्रोल है कि नहीं देखूं, और वो पेट्रोल देखने के लिए उसने टंकी खोली और माचिस की तिली से टंकी में देखने लगा पेट्रोल है कि नहीं, और आग लग गई। अब साइंस का प्रोफेसर क्या ये नहीं जानता था कि माचिस की तिली जलते से ही पेट्रोल आग पकड़ लेगा? लेकिन उसकी बौखलाहट, उसकी घबराहट से वो विवेक काम करना बंद कर दिया। वही स्थिति आज हमारे यहाँ प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की है। जिस हिसाब से वो वक्तव्य दे रहे हैं, देखिए सीधी बात है, वो कहते हैं कि कांग्रेस वाले मेरा सर फोड़ना चाहते हैं। जो प्रधानमंत्री छप्पन इंच का सीना हो, लाल आंखों से चाइना को देख के पीछे ढकेलता हो, विश्व गुरु हो, जिसकी रशिया और यूक्रेन के युद्ध में भी सुनी जाती हो, हमास और इजराइल में भी शायद बम डालने के पहले लोग कहते होंगे कि मोदी जी को बुरा नहीं लगे, थोड़ा धीरे बम डालो।
इतनी जिसका डर हो, जिसका इतनी आभा हो, वो आदमी जनता से कहे कि मुझे कांग्रेस से बचाओ, मेरे को सत्ता में लाओ, कांग्रेस मेरा सर फोड़ना चाहती है, तो इतना कमजोर प्रधानमंत्री इस्तीफा दे के कोई मर्द को सत्ता में भेजे ज्यादा अच्छा है। जो आदमी विपक्ष मेरा सर
एक ए, एक सेकंड रोक रहा हूँ आपको, एक सेकंड रोक रहा हूँ। आपने एक कहानी सुनाई थी जब वो प्रधानमंत्री हुआ करते थे और एक विस्फोट हुआ था और बहुत तमाशा हुआ था। मैं चाहता हूँ कि हमारे दर्शकों को भी वो कहानी जरूर सुना दें अपनी बातचीत में ही, जब भी आपकी इच्छा हो।
नहीं, वो एक एक आईपीएस एक आईपीएस ऑफिसर ने मुझे कहा था कि कितने सजग होते हैं हमारे प्रधानमंत्री जी।
आवाज चली गई,
नए नए मुख्यमंत्री बने थे, गांधीनगर में वो सारा इलाका था और गांधीनगर में सब मंत्रियों के, क्योंकि नई राजधानी बनी है गांधीनगर, तो सारे मंत्रियों के इकट्ठा बंगले हैं और पास में सबसे बड़ा बंगला कॉर्नर का मुख्यमंत्री का है।
आवाज आ रही है? जी।
तो रात को धड़ाम करके आवाज आएगी, मुख्यमंत्री बाहर आ गए भागते हुए, उनने कहा तुरंत गाड़ी खोलो, गाड़ी खोलो, गाड़ी बुलेट प्रूफ थी, गाड़ी में बैठ के निकल लिए। सिक्योरिटी परेशान हो गई कि रात को मुख्यमंत्री कहाँ जा रहे हैं। सब दूर इंफॉर्मेशन लेके जो थाने में थे वो हाजिर हो गए। पता पड़ा कि बम का हमला हुआ है बंगले पे, ऐसा प्रधानमंत्री जी ने सब डीजी इकट्ठा हो गए। प्रधानमंत्री मतलब मुख्यमंत्री के घर पे बम का हमला हो और पुलिस वालों को समझ में नहीं आ जाए, इतनी बड़ी लैप्स कैसी हो गई, सबके पैरों की धरे जमीन खिसक गई। जो डायरी थी थाने में उसमें ये लिख, लिख के लिखा गया कि प्रधानमंत्री के घर पे हमले, बम के हमले की सूचना। फिर इन्वेस्टिगेशन हुआ, इन्वेस्टिगेशन में ये पाया गया कि प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री के आवास के पीछे से एक बाईपास जाता है, उस बाईपास पे एक ट्रक का टायर फूट गया था और ट्रक का टायर फूटने की वजह से जो विस्फोट, जो विस्फोट जैसी आवाज आई उससे ये घबरा गए थे। उसके बाद वो बाईपास बंद कर दिया गया, सील कर दिया गया, उस पर आवागमन बंद हो गया। ये ये कहानी मुझे एक आईपीएस ऑफिसर ने सुनाई, जो उस, उस मैंने जब मैंने उसको कहा कि यार ये कैसा है, तो बोले थाने में वो एंट्री है कि बम से हमला हुआ, पर इन्वेस्टिगेशन में पाया गया कि ट्रक का टायर फटा। लेकिन ये वस्तुस्थिति है, कोई आदमी, कोई भी इंसान कितना भी सशक्त हो, हमारे आर्मी के ऑफिसर भी चलते हुए बम बमों के बीच में तो नहीं जाएंगे, सब स्ट्रेटेजी करते हैं क्योंकि जीव जान की बहुत जरूरत होती है। तो ये जो अंधभक्त हैं, जो लार्जर देन लाइफ इमेज बनाते हैं और ये बताते हैं कि ये बहुत ही लार्जर देन लाइफ है कि इनको कुछ किसी बात की फर्क नहीं पड़ता, ये उनके लिए वो भी एक सामान्य इंसान है।
कीमत है।
राय साहब को लगता होगा कि वो विष्णु के अवतार है, लेकिन वो सामान्य एक इंसान है जिनका जन्म गुजरात में एक बहुत ही गरीब घर में हुआ था और चाय बेच के, जहाँ रेलवे स्टेशन नहीं है वहाँ रेलवे पे चाय बेची उन्होंने। कई ऐसे कारनामे किए उन्होंने कि जो जहाँ नहीं है, बिना पानी का मगरमच्छ भी उन्होंने मारा। ये सारे कहानी किस्से उनके बारे में किंवदंतियां हैं। लेकिन वो जब आदमी बड़ा होता तो उसके सामने एक सारी कहानियां होती हैं। हम तो विश्लेषक है, जो सच्चाई वो सामने लाते हैं। वो एक सामान्य इंसान है, डर उनको भी लगता है और चुनाव में हारने का डर सबसे ज्यादा है। इसलिए यदि वो कहे कि मेरा सर कांग्रेस वाले फोड़ दे रहे हैं, तो जनता को क्यों बता रहे हैं?
इसलिए कि मुझे सत्ता में लाइए, मेरा सर बचाइए। यदि आपको कांग्रेस से इतना डर है तो फिर आप देश को कैसे बचाएंगे? एक तरफ चाइना है, एक तरफ पाकिस्तान है, विश्व में इतना सारा पोलराइजेशन हो गया है। आज श्रीलंका नीचे आंखें दिखा रहा है, बर्मा आंखें दिखा रहा है, बांग्लादेश अपने हिसाब से चल रहा है, हमारा कोई पड़ोसी हमारे साथ नहीं है डंके की चोट पे जो हम कह सकें। ऐसे सारी चीजों के होते हुए यदि इतना कमजोर प्राइम मिनिस्टर हो कि जो लोगों की गुहार लगाता हो कि मेरा सर फोड़ना चाहते हैं, तो ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है गलत बयानी है, ये झूठ परोसा जा रहा है या एक सिंपैथी का खेल है कि आपके नरेंद्र मोदी जी का सर तोड़ा जा रहा है, आप देखिए आपको आगे आना होगा। अक्सर मैंने देखा राजनीति में नेता जब कमजोर पड़ जाता है तो वो जनता को अपने ढाल बनाता है, अपने आप को जनता में से एक बोलता है, मैं आपका बेटा हूं। अभी हमारे मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री आदरणीय, क्या है नाम, मुख्यमंत्री का ही आता है, बेचारा मुख्यमंत्री था, उप मुख्यमंत्री हो गया, पांच साल मुख्यमंत्री था, टेन्योर ज्यादा था, अब ढाई साल के लिए उप मुख्यमंत्री बने, लेकिन मुख्यमंत्री बार बार आता है मुंह में, आदरणीय देवेंद्र फडणवीस। उन्हें आज पता पड़ा कल अमरावती में, क्योंकि आपने कहा कि अगला चरण कल, कल वोटिंग होना है, अमरावती में भी उनका वोटिंग है, वो अमरावती में भी होना है, तो उन्हें कल याद आ गया कि अमरावती उनका नैनिहाल है। उन्हें भाषण में कहा कि अरे अमरावती से तो मेरा संबंध है, मेरी मदर अमरावती से, मेरे मामा अमरावती के है, मेरा नैनिहाल अमरावती का है, और मैंने हमेशा नागपुर और अमरावती में कोई भेद नहीं किया, जितना नागपुर का मैंने विकास किया उतना अमरावती का विकास किया। किसी अमरावती के पत्रकार को मैंने पूछा, मैंने बोला भाई अब तो तुम्हारा विकास, अब तो भाई भांजा ही साथ भांजा ही देखेगा अमरावती को। उन्होंने कहा कि अरे आपने नागपुर का ही सत्यानाश जिसने किया उसने अमरावती का भी सत्यानाश किया, ये कहिए आप, ये हालत है। फिर यवतमाल जहाँ का मैं रहने वाला हूँ, वहां का मैंने किसी को फोन किया, वो बोला बताओ आप भी कभी मुख्यमंत्री हो तो आप हमारा जिले का भला हो जाएगा। मतलब मैं क्यों बनूं? बोले आप कह तो सकते हो कि मेरे जिले से मैं भला करूंगा। फडणवीस अपने नैनिहाल का भी भला कर रहे और अपने जन्म गांव का भी भला कर रहे, हम तो भगवान भरोसे है, सबसे ज्यादा आत्महत्या अपने जिले में है। तो ये जो इमोशनल कार्ड खेला जाता है वो सिर्फ इसलिए है कि डूबते को तिनके का सहारा। तो अमरावती में सीट डूब रही है, अब ये भांजा बोल के ही कुछ मिल जाए तो देख लीजिए, वही अपील कि भाई देखो आपका भांजा है, है ना, मेरा नैनिहाल है, मेरे पिताजी यहाँ के दामाद थे, कुछ तो इज्जत रखिए हमारी, हमको बचा के रखिए। प्रधानमंत्री भी कई बार ऐसा करे हैं। उन्होंने गुजरात राजस्थान से संबंध जोड़ते हुए उन्होंने कहा था कि चेतक जो महाराणा प्रताप की घोड़ी थी, घोड़ा था चेतक, उसकी माँ गुजराती थी। तो मतलब आप इतिहास में जो वीर पुरुष हो गए उनके सवारी को भी नहीं छोड़ते, कहीं ना कहीं गुजरात से जोड़ते हैं। तो मैं तो बार बार कहता हूं कि भाई महाराष्ट्र का गुजरात का चोली दामन का साथ है। अब कई जगह वो गंगा बुलाती है, उनके गंगे का बेटे हो जाते हैं कभी का। तो ये सारा इमोशनल अपील है। तो मेरा सर तोड़ देंगे, ये भी इमोशनल अपील है। लेकिन अशोक जी, इससे भी ज्यादा जो मुझे बहुत बुरा लगा, इतने सालों से आप तो मेरे से भी ज्यादा आपने चुनाव देखे, हमने बहुत चुनाव देखे हैं, हमने घटिया राजनेता देखे हैं, लेकिन कई भी आदमी कितना भी कमजोर हो, कितना भी अनपढ़ हो, पढ़ा लिखा नहीं हो, तो भी उस पद पे जाने के बाद एक गरिमा रखता है उस पद की।
बिल्कुल।
उस पद की गरिमा, क्योंकि वो देश का पद है, देश का प्रधानमंत्री है आप, आप मेरे प्रधानमंत्री हैं, आप अशोक जी आपके प्रधानमंत्री हैं। यदि सामने आए प्रधानमंत्री जी तो हम हाथ जोड़ के नतमस्तक होंगे, क्योंकि वो मेरे प्रधानमंत्री हैं।
बिल्कुल। बिल
नरेंद्र मोदी जी के विचारों के साथ मेरे विचार नहीं पटते होंगे, मैं उनके विचारों का विरोधी होऊंगा, लेकिन प्रधानमंत्री के सामने नतमस्तक होना मेरा कर्तव्य है। वो मेरे देश के अभिभावक है। यदि वो प्रधानमंत्री डंके की चोट पे झूठ पे झूठ परोसे और घिनौना झूठ परोसे, तो फिर मुझे प्रधानमंत्री के उस पद की गरिमा को नीचे आते हुए मैं देखता हूं। मैं एक टैक्स पेयर हूं, इस देश का टैक्सेस देता हूं। मैं जीरो टैक्स भरने वाला वो उद्योगपति नहीं हूं कि मैं जीरो टैक्स भर के 500 करोड़ रुपए का चंदा पार्टी को दूं। मैं बाकायदा टैक्स भरता हूं और मेरा अच्छा खासा टैक्स जाता है।
हम सब
तो जब आप टैक्स देते हैं, मैं टैक्स देता हूं, तो क्या हमें इतना अधिकार नहीं है कि हमारे प्रधानमंत्री पद की गरिमा के बारे में भी हमें थोड़ा सजग होना चाहिए?
बिल्कुल।
कैसा प्रधानमंत्री मेरा ये बोल सकते हैं कि विपक्ष के घोषणा पत्र में ये लिखा है कि वो हिंदुओं का सोना मंगलसूत्र उतार के मुसलमानों को देंगे? कैसा झूठ परोसा जाता है, कैसा मनमोहन सिंह को मिसकोट किया जाता है। आप भी प्रधानमंत्री है भाई, कम से कम पुराने प्रधानमंत्री पद की तो गरिमा रखिए। क्या मनमोहन सिंह ने कहा था? फैक्ट चेक में तो आपका कोई हाथ नहीं पकड़ता। सारे लोग जब कंफ्यूजन होते हैं तो आपका चैनल देखते थे, यहीं से फैक्ट आएगी। आप तो पूरा इतिहास और वर्तमान और भविष्य में क्या होगा ये सब परोसते हैं। तो बताइए, कांग्रेस ने कहा ये आदिवासियों के घर की चांदी उठा के दे देगा मुसलमानों को, ये घुसपैठी है ज्यादा बच्चा पैदा करने वाले। अरे भाई, ज्यादा बच्चा पैदा करना माने, माने मुसलमान हो गया क्या? तो फिर आप अपने स्वयं के पिता को क्या कहेंगे? आप कितने भाई बहन हैं जरा हिसाब दीजिए। पुराना समय था अशोक जी, हेल्थ सर्विसेज नहीं थे, बच्चे कितने बचेंगे ये किसी को पता नहीं होता था। तो हर एक के घर में हमारे यदि हम देखेंगे तो छह छह सात सात आठ आठ भाई बहन हैं, चाचा चाची अब बुआएं हमारी, जो बच गए बच गए, जो चले गए चले गए।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल।
लेकिन वर्तमान में तो ऐसा कुछ नहीं होता। वर्तमान में कितने मुसलमान हैं जिनके बारह बारह बच्चे हैं?
एनडब्ल्यूएफएस का सर्वे है सर, नेशनल हेल्थ फैमिली का जो सर्वे आता है स्वास्थ्य विभाग का, वो बताता है पिछले 20 साल में अगर किसी एक धार्मिक समुदाय का फर्टिलिटी रेट सबसे तेज गिरा है तो वो मुसलमानों का गिरा है।
मुसलमानों का गिरा है, क्योंकि उनको भी बच्चों को देखिए, उनको भी बच्चों को एजुकेशन करना है, उनको भी एजुकेट करना है, महंगा होता है, उनको भी अब हेल्थ सर्विसेज मिलने लगी है।
इन, इन इन्हीं की मिनिस्ट्री है, इन्हीं का सर्वे है।
तो कुल मिलाकर एक आप नरेशन करते हैं और चुनाव आयोग मतलब क्या कहूं मैं, चुनाव आयोग को तो अब मैंने आज twitter पे तो चुनाव आयोग का डेथ सर्टिफिकेट देख लिया। किसी ने डेथ सर्टिफिकेट इशू कर दिया कि भाई हमारा चुनाव आयोग मर चुका है। क्योंकि आत्मा चाहिए सर, मात्र लोक संविधान, लोकतंत्र, ये शब्द बेनामी हो जाते हैं यदि इन शब्दों के पीछे आपकी मनीषा नहीं, मनीषा तानाशाही है और आप लोकतंत्र का नाम लेते हैं, इससे लोकतंत्र लज्जित होता है, इसमें संविधान सिकड़ जाता है।
आपने इलेक्शन कमीशन का नाम लिया अशोक जी, आज एक नोटिस गई है, लेकिन वो नोटिस मोदी जी के भाषण के लिए नड्डा जी को गई है, साथ में राहुल गांधी को भी नोटिस गई है, राहुल गांधी को तो जाती ही रहती है, लेकिन पहली बार देखा गया है कि भाषण दिया मोदी जी ने लेकिन नोटिस जा रही है पार्टी के अध्यक्ष को। कभी आपने ऐसा कुछ सुना है?
ये देखिए, मैं उल्टा सवाल पूछता हूं आपको, क्या कभी किसी पामेरियन ने, पालतू कुत्ते ने अपने मालिक को काटा है? काटता तो स्ट्रीट डॉग है सर, जो रास्ते पे घूमता रहता है, भूख से परेशान था, कोई आदमी आता है उसको लगता है मेरे को मारने आया तो उसको पकड़ लेता है वो। काटता तो वॉच डॉग है, जो सजग रहता है, गलत होने पे भौंकता है। ये पामेरियन जो होते हैं ये डेकोरेटिव पीसेस है, ये सिर्फ कोई गेस्ट आने पे सोफा सेट पे आके मालिक के गोद में आके बैठ जाते हैं और चिन्नू मुन्नू लिमका ऐसे नाम होते हैं उनके, और वो जरा से किसी को देख के भौंक करते हैं तो मालिक कहता है नहीं टॉमी, नहीं बेबी, अंकल है, फिर वो पूंछ हिलाने लगता है। चुनाव आयोग पामेरियन हो गया है सर। कहा चुनाव आयोग में औकात है? रबर स्टैंप हो गई ये, इनको कंप्लेंट करनी पड़ती है। क्या चुनाव आयोग अखबार नहीं पढ़ता? क्या चुनाव आयोग टीवी नहीं देखता? क्या चुनाव आयोग को दिखाई नहीं देता कि बजरंग दल का नाम बना लेके बटन दबाओ बोलते हैं प्रधानमंत्री जी? क्या प्रधानमंत्री जी ये नहीं कहते हैं कि घुसपैठियों को, ज्यादा बच्चे पैदा करने वालों को इनको बांट देंगे? मुसलमानों को नाम लेके बोला जाता है, पुरानी जो हत्याएं हुई उसका जिक्र किया जाता है। कभी किसी टेलर का जिक्र होता है राजस्थान में तो अमरावती में कल गृह मंत्री ने पुराना की उस उस आदमी की जैसी हत्या हुई थी ऐसी हत्या होगी नहीं हमारे राज्य में। आप किस बात का द्योतक है? आप इस देश के भविष्य के लिए क्या रोड मैप लाए हैं? आपका रोड मैप यह है कि अयोध्या में राम हो, मंदिर हो गया, अब अगला टारगेट हमारा मथुरा है, ये रोड मैप है आपका।
तो देश की ज्वलंत समस्याओं के लिए कौन बोलेगा? बेरोजगारी, महंगाई, गिरता रुपया, चाइना का एग्रेशन, कौन बोलेगा? लॉ एंड ऑर्डर कौन बोलेगा? प्रधानमंत्री के नाक के नीचे गुजरात लॉ यूनिवर्सिटी में सामूहिक व्यभिचार होता है हॉस्टल में घुस के लड़कियों के साथ, लड़कों को तक नहीं छोड़ा जाता, और फिर यूनिवर्सिटी उस पर लिपापोती करती है। मैं सैल्यूट करना चाहूंगा उस अंतरिम चीफ जस्टिस को जिन्होंने सोशल मीडिया में एक लड़की का दर्द पढ़ के संज्ञान लेते हुए एक हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज के तहत इंक्वायरी ऑर्डर की और इंक्वायरी की रिपोर्ट आई तो रोंगटे खड़े हो गए। 35 साल से तो राम राज्य की सरकार है गुजरात में, 10 साल से डबल इंजन की सरकार है। डबल इंजन की सरकार के माने डबल इंजन का व्यभिचार हो गया क्या? किस बात की बात कर रहे हैं? इलेक्ट्रॉल बॉन्ड में जो भ्रष्टाचार हुआ है और वो राजनीतिक व्यभिचार है, भ्रष्टाचार भी आगे बढ़ के एक दलित किसान का जमीन का मुआवजा ये बोल के उसको इन्वेस्ट किया जाता है कि इलेक्ट्रॉल बॉन्ड दुगनी रिटर्न देंगे, और वो वेल्सपन कंपनी उससे बॉन्ड खरीदवा के BJP को देती है 10 करोड़ के। वेल्सपन कंपनी में स्टेक है अडानी जी का, इसका मतलब इस लेवल पे जाओगे आप चंदा इकट्ठा करने में। ये तो चिटफंड से भी ज्यादा गया गुजरे लोग हो गए।
बिल्कुल।
क्या फर्क पड़ गया शारदा चिटफंड और बाकी चिटफंड में जब गाली देते हैं आप, और इतनी शर्म भी नहीं है। ये बात उजागर होने के बाद BJP ने वो 10 करोड़ उस किसान को वापस कर देने चाहिए थे।
बिल्कुल।
जू तक नहीं रेंगते कान पे इनके, निर्लज्ज गिदड़ जैसे हो, मतलब क्या कहे, शब्द नहीं है। जानवर भी मांस नोचता है मरे हुए इंसान का, या मरे हुए जानवरों का जब ना कोई पंछी मांस नोचता है, गिदड़ जब नोच के खाता है, वो भी इतना बेरहम नहीं होता जितना बेरहमी से चंदा इकट्ठा किया गया इलेक्ट्रल बॉन्ड के नाम से। और बात उसके बाद बोला जा रहा है कि हमने ट्रांसपेरेंसी लाई। झूठ, झूठ और झूठ के सिवा कुछ नहीं।
आप 25,000 करोड़ की बात अक्सर करते थे महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव लिमिटेड का। देखिए कोर्ट ने कह दिया कि बिल्कुल, कोर्ट ने नहीं, मतलब हर तरह से ये हो गया कि क्लीन चिट दे दी गई सुनेत्रा पवार जी को। 25,000 करोड़ का मामला था, आप कहाँ 10-5 करोड़ चुनावी बांड में लगे हैं। 25,000 करोड़ का मामला था और क्लीन चिट दे दी गई सुनेत्रा पवार को, जो सुनेत्रा पवार चुनाव लड़ रही हैं।
अशोक जी, मैं 10-20 की चिंता इसलिए कर रहा हूं कि वो 10 करोड़ रुपए एक दलित परिवार जो भूखमरी के रास्ते पे था, उनकी जमीन टेक ओवर कर ली, 76 करोड़ की जमीन 16 करोड़ में सौदा हुआ।
बिल्कुल। ये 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 पच्चीस ये ये 25,000 करोड़ भी तो ऐसे ही लूटे गए हैं जनता से, जनता के ही तो पैसे हैं।
इसलिए ये के साथ ऐसे नहीं, नहीं ऐसे लूटे गए। जिस 25,000 करोड़ के घोटाले का प्रधानमंत्री जी ने अभी 4 महीने पहले जिक्र किया हो, उसी घोटाले का शहंशाह आज उनका उप मुख्यमंत्री है और अमित शाह जी उनको बुके दे के स्वागत करते हैं, क्योंकि घोटाले में वो अमित शाह के सीनियर है। मधेपुरा बैंक का घोटाला 1600 करोड़ रुपए का था, जहां अमित शाह जी डायरेक्टर थे, या अजीत दादा का सत्तर हजार करोड़ का है। घोटाले में भी सीनियरिटी है sir. Slab, it's a seventy thousand club, it's a two thousand club. इन्हीं देवेंद्र फडणवीस ने कहा था ना चक्की पिसवाऊंगा, अब साथ में मिलकर आटा खा रहे हैं दोनों। ऐसी क्लीन चिट उन्होंने इसको दे दी प्रफुल्ल पटेल को।
छगन भुजबल को, हाँ, प्रफुल्ल पटेल को।
प्रफुल्ल पटेल को ये एयर इंडिया घोटाले में, एयर इंडिया घोटाले में क्या BJP तान तान के बोलती थी, अब बोलती उसमें घोटाला नहीं हुआ। ऐसा ही वाड्रा के बारे में बोला जाता था, रॉबर्ट वाड्रा जी के बारे में लगातार हमने, हमको तो लग रहा था कि वाड्रा कब अंदर होता है कब बाहर रहता है। हरियाणा गवर्नमेंट कहती है कि डीएलएफ और वाड्रा के डील में कोई गैर कानूनी चीज हमको नहीं पाई गई। आज इतने देर तक जो बोल रहे थे वो क्षमा मांगेंगे BJP के तमाम नेता, जो दामाजी दामाजी कह रहे थे, क्योंकि फिर 50 करोड़ के बॉन्ड डीएलएफ ने दे दिए BJP को, क्लीन चिट मिल गई। ये क्लीन चिट खरीदी गई है, मिली नहीं है। सुनेत्रा पवार जी की क्लीन चिट की जो कीमत चुकाई है अजित पवार ने, वो अपने पिता समान चाचा की पार्टी तोड़ के दी। प्रफुल्ल पटेल ने अपने बड़े भाई समान इंसान जिन्होंने इनकी उंगली पकड़ के राजनीति में लाया, हमेशा बड़े पद पे रखा, उनके पीठ में छुरा घोंपने की कीमत, छुरा घोंपना ये कीमत देके एक एफआईआर में क्लीन चिट ली। ये सब व्यापारी हैं। नारायण राणे, सबसे दयनीय स्थिति हमारे यहाँ किरीट सोमैया की है बेचारी की। किरीट सोमैया ऐसा है कि जिसने क्या प्रेस कॉन्फ्रेंस किरीट सोमैया की हुआ करती थी, नारायण राणे तो जेल जाएंगे, दलदा जी तो जेल जाएंगे, सुनील तटकरे जेल जाएंगे, हसन मुशरिफ बाहर रह ही नहीं सकता, इतने डॉक्यूमेंट है। आज वही नारायण राणे को बुके देने जाना पड़ता, आज वही हसन मुशरिफ मंत्री है, ये बेचारे को लोकसभा का टिकट भी नहीं मिलता।
मैंने एक दिन पूछा था व्यक्तिगत रूप में, मैंने आपको कैसा लगता है, आपको बुरा नहीं लगता जिन लोगों के खिलाफ आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस लेके इतना तूफान खड़ा किया महाराष्ट्र की राजनीति में, वो अब आपके वरिष्ठ मंत्री बन गए और आप उनको नमस्ते करते हैं। उन्हें हंसते हुए कहा क्या करूं, मुझे बोला जाता है करो, बाद में ये मांदवली हो जाती ऊपर, मैं क्या कर सकता हूं। ये वस्तुस्थिति है। और ये जो मैं शब्द कह रहा हूं ये मेरे नहीं है। चक्की पिसिंग एंड पिसिंग, जेल जाइंग एंड जाइंग, ये आदरणीय देवेंद्र फडणवीस की।
बिल्कुल, सबने सुना है।
लेकिन गिरगिट शर्मा जाए इतने तेज रंग बदलने वाले हमारे देश के राजनेता, इनके किस वक्तव्य पे विश्वास रखें?
अब आखिरी सवाल ले लेता हूँ अशोक जी, कल चुनाव में जा रहे हैं, सेकेंड राउंड है, फर्स्ट राउंड के बाद तो कितनी हड़बड़ाहट भड़बड़ाहट जिसको आपने बौखलाहट कहा वो देखा गया। दो पार्ट हैं इसके, पहला तो ये कि क्या इतने सबके बावजूद भी इस बार हिंदू मुसलमान हो नहीं पा रहा है? आप चूंकि फील्ड में थे, आपने देखा होगा तो मैं जानना चाहता हूँ। और दूसरा कि अगर हिंदू मुसलमान नहीं हो पा रहा है तो फिर सेकेंड राउंड की क्या स्थिति रहेगी, क्योंकि कुछ बहुत इंपॉर्टेंट सीटें हैं सेकेंड राउंड में।
Second round, second round by and large पहले राउंड जैसा होगा। देखिए अशोक जी, इतना पहले राउंड का जो डिप्रेशन आया BJP के, उससे वो उभर नहीं पा रहे।
अच्छा।
सेकंड राउंड भी हाथ से चला गया है। अब बाकी बचे हुए पांच राउंड के लिए क्या करना है, इसलिए अभी सेनानी जो है उनके, जो चाणक्य कहे जाते हैं, मैं उनको जुगाड़ू कहता हूँ, वो अभी बनारस में बैठे हुए हैं, वो रिवर्क कर रहे हैं पूरे स्ट्रेटेजी का। लेकिन क्या है, किसी बिल्डिंग की यदि नींव ही गलत लगी गई तो ऊपर आप कितना भी हेरफेर करिए, वो बिल्डिंग के क्रैक जाते नहीं।
बिल्कुल।
नींव कहाँ खराब हो गई? जब आपने उम्मीदवार दिए, वो उम्मीदवार इसलिए दिए, अपने हिसाब से आप उम्मीदवारी देते गए, टिकट बांटते रहे और एक स्लोगन के साथ, मोदी जी है तो मुमकिन है। किसी को भी चुनाव लड़वाओ, मोदी जी के चेहरे पे वोट पड़ेंगे। लेकिन अभी क्या हो गया, मोदी है तो मुमकिन है, तुम्हारा कैंडिडेट नमकीन है, नहीं गले उतर रहा किसके। अब हाथ पैर जोड़ रहे हैं कि भाई साहब कैसा भी करके बस गलती हो गई माँ बाप, लेकिन इस बार निकलवा दो। तो BJP का कार्यकर्ता ही बाहर नहीं निकल रहा,
हम्म।
क्योंकि जिसके, जिसने कभी सोचा नहीं था, ऐसे तुम गुड़ गोबर लाके बिठा दोगे सर पे कि ये चुनाव लड़ेगा यहां से, तो क्यों, क्यों लोग जाएंगे? आपने उन्हें अपना बंधुआ मजदूर समझ के रखा है क्या? वो विचारधारा से बंधे हुए हैं और विचारधारा तो कुछ रही नहीं अभी BJP में। कांग्रेस मुक्त भारत की जगह कांग्रेस युक्त BJP हो गई है।
तो ओरिजिनल BJP कहाँ है? वो इतनी सुकुड़ गई कि वो घर बैठ गई।
घर पे।
और ये जो जितने भी बाहर के पार्टी के आए लोग हैं, इनको सत्ता भोगने का आदि है ये। चुनाव में बूथ पे खड़े रहने के नहीं, चुनाव में बूथ पे खड़े रहना, घर घर जाके लोगों को निकाल के लाना, पन्ना प्रमुख से लेके वो जो सारा सिस्टम था वो BJP का कार्यकर्ता करता था।
हम्म।
उस कार्यकर्ता के मुंह पे आपने काली पोत दी, वो क्यों निकलेगा बाहर? इसलिए पहले फेज में, सेकंड फेज में आने वाली हर फेज आपको ऐसी तकलीफ देती जाएगी और हर फेज के बाद जो रिपोर्ट्स आएगी वो ऐसी ही दुखी आएगी। ऐसा मुझे लगता है।
मुसोलिनी ने एक बार <clears throat> मुसोलिनी ने एक बार तुराती नाम के एक अपने आदमी को पार्टी का अध्यक्ष बना दिया। तो लोगों ने कहा कि ये तो इडियट है, इसको क्यों अध्यक्ष बना दिया? तो मुसोलिनी ने कहा कि इडियट है लेकिन ओबीडिएंट इडियट है। तो तानाशाहों को ओबीडिएंट इडियट्स हमेशा पसंद होते हैं, ये अलग बात है कि उस समय तो मजा देते हैं, बाद में वही उनके विनाश का कारण बनते हैं। और ऐसा इस बार लग जी
नहीं, इसमें थोड़ा सा एक थोड़ा सा मैं सुधार करूंगा।
बिल्कुल, स्वागत।
आप अध्यक्ष बना दीजिए इडियट ओबीडियंट को, लेकिन जहां चुनावी रण है वहां तो योद्धा ही चाहिए। वहां तो जहां योद्धा चाहिए वहां योद्धा ही चाहिए। आप किसी मूर्ख को क्रिकेट का मैनेजर बना दीजिए, टीम का मैनेजर, मेरा कजिन है भेज दो इसको विदेश यात्रा पे, अच्छा खासा पैसा भी मिलता है। लेकिन सर खेलने के लिए खिलाड़ी तो ओरिजिनल चाहिए। आपने क्या किया, मैनेजर बिठा दिया अपना कजिन, और कजिन ने अपना बेटा उतार दिया खेल में। जो फुटबॉल का प्लेयर था उसके बाप ने कभी बैट देखी नहीं और वो टेस्ट मैच खेलेगा तो स्टेडियम में हुट तो होगा। ये वो हाल हो रहे हैं। बाकी कैबिनेट में मुसोलिनी का बिल्कुल डायलॉग फिट बैठता है आपको। संगठन में जो पदाधिकारी है बिल्कुल मुसोलिनी के मुसोलिनी के उस प्रिंसिपल पे चले हैं ये दोनों।
नहीं, नहीं, मैं वही उस मैं
लेकिन मुसोलिनी ने कम से कम युद्ध के मैदान पे तो ऐसे एडियट नहीं बैठाए थे।
नहीं, नहीं सर, यु, युद्ध के मैदान में भी ऐसे ही बिठाए थे, इसीलिए मैं कह रहा था, उसी पे आगे आ रहा था।
तो इसीलिए मुसोलिनी का हश्र क्या हुआ ये आप जानते हैं, वही यहां होगा।
यस, बिल बिल्कुल वही मैं कह रहा था। ज, जब उसने ऑस्ट्रिया पे आक्रमण किया तो सेना के पहुंचने के बाद सेना के अध्यक्ष को पता चला कि आक्रमण हो गया है। मैं वही कह रहा था कि हर शाख पे अगर आप उल्लू बिठा देंगे।
जैसे हमारे डिफेंस मिनिस्टर को पता पड़ा, जैसा हमारे डिफेंस मिनिस्टर को पत्रकार ने बताया कि राफेल खरीदी किया गया है, वो बेचारा मछली खरीद रहा था।
जी। <laughs> बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। <laughs> तो मुझे लगता है कि इसको किसी एंड की किसी उसकी ज़रूरत है नहीं। अशोक जी ने काफ़ी कुछ डिटेल्स बात कर ली अंत तक जहाँ मैं आना चाहता था। इस हफ़्ते के लिए अगला ही एक अपील हम सब की तरफ़ से कि जब चुनाव में वोट देने जाइए तो उसको कोई बिकाऊ चीज़ मत बनने दीजिए, उसको कोई भड़काऊ चीज़ मत बनने दीजिए। बरसों के संघर्ष के बाद आज़ादी मिली, बहुत मेहनत से संविधान मिला जिसमें एक-एक आदमी को वोट का अधिकार मिला। वोट का अधिकार मतलब देश को बचाने का अधिकार, देश को बनाने का अधिकार और अपना खुद का जीवन भी बनाने का अधिकार। इन सब चीज़ों को सोचिए और उसके बाद जहाँ सही लगे वहाँ पर वोट दीजिए। जो देश धर्म और जाति पर वोट देता है, उस देश को हमेशा एक ऐसी सरकार मिलती है जो देश बनाने की जगह बिगाड़ देती है। आज के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया।